जय श्री राम। ग्रहों का हमारे जीवन में बहुत बड़ा अस्तित्व है। जब भी कोई ग्रह गोचर में राशि परिवर्तन कर रहा होता है, चाहे वो अपनी नीच की राशि में जाए, शत्रु में जाए, स्वराशि में जाए, जैसी पोजीशन में वह ग्रह जाएगा वैसी पोजीशन में आपको फल भी देगा। कुंडली के अंदर शनि, बृहस्पति और मंगल को बाह्य ग्रह कहा जाता है और जब जब ये ग्रह किसी प्रकार का राशि परिवर्तन करते हैं तो व्यक्ति विशेष को बहुत प्रभावित करते हैं, क्योंकि इनका समयकाल ज़्यादा है, जिसमें मंगल को एक राशि के अंदर 50 दिन का समय लगता है उस राशि के अंदर रहकर अपना अच्छा और बुरा दोनों प्रकार का फल देने में। मंगल काफ़ी दिनों से कर्क राशि के अंदर अपनी नीचस्थ अवस्था में गोचर कर रहे थे, जिसमें लगभग लगभग साथ में शुक्र का भी गोचर उनके साथ था। वैसे तो हर महीने हर साल ग्रह उसी राशि में मूवमेंट करके वापस आ जाते हैं, लेकिन उनका फलित हर बार अलग हो जाता है, क्योंकि बाकी अन्य ग्रहों पर भी ग्रहों के फल निर्भर करते हैं कि मंगल तो हर बार ना नीच राशि उच्च राशि किसी ना किसी में तो आएगा ही, लेकिन उसके अलावा जो अन्य ग्रह हैं वो उसको कितना सपोर्ट कर रहे हैं यह भी बहुत निर्भर करता है, क्योंकि कुंडली में ग्रहों की स्थितियां फिक्स हैं तो हमेशा ही फिक्स रहेंगी। अब गोचर में ग्रह कहाँ चल रहे हैं और वो किस तरीके से किस भाव में आकर आपको फायदा देने वाले हैं, उसके बारे में हम गोचर से संबंधित जानकारियां समय-समय पर आपके सामने लाते रहते हैं कि इस बार 20 जुलाई 2021 को मंगल देव करेंगे राशि परिवर्तन। इस राशि परिवर्तन का क्या फल होने वाला है मेष राशि से लेकर मीन राशि वालों के लिए, उसके बारे में हम आपसे यहाँ चर्चा करने वाले हैं। और चर्चा में हम आपको बताएंगे कि बहुत सारे लोग जो नीच के मंगल से प्रभावित होकर परेशान थे, काम उनके अटक गए थे, घर के अंदर प्रॉब्लम चली हुई थी, अशांति का माहौल था, एग्रेशन था, चिड़चिड़ाहट थी, मानसिक चिंताएं थीं, अवसाद बने हुए थे, वही सारी चीज़ें हल होकर अब अच्छी तरफ अग्रसर होने वाली हैं। तो देखेंगे कि कौन सी राशि के लिए ये प्लेनेटरी पोजीशन अच्छी हुई है, किसके लिए बहुत ज़्यादा बेहतर है, किसके लिए सामान्य असर देने वाली हैं। सबसे पहले ब्रह्मांड की जो राशि है वह है मेष राशि। मेष राशि से अब तक ये चौथे घर में नीच के होकर चल रहे थे। कहते हैं घर के सुख में अगर कोई अशुभ ग्रह नीच का होकर चले और वही मंगल की दृष्टि सप्तम भाव पर पड़े तो आपके क्रोध, आपके एग्रेशन के कारण आपके पारिवारिक जीवन में तनाव हो सकता है, आपके परिवार के अंदर अशांति का वातावरण आ सकता है, पत्नी के साथ, संबंधियों के साथ, कुटुंब के लोगों के साथ कलह उत्पन्न होने की संभावना दिखती थी। लेकिन अब ये मंगल कर्क राशि नीचस्थ से निकलकर आपकी राशि से पंचमस्थ बुद्धि स्थान पर गोचर करेगा, यानी राशि विशेष, लग्न विशेष का मालिक जब अपने से पंचम में जाए तो ये बुद्धि स्थान के साथ साथ लक्ष्मी त्रिकोण है। और कहते हैं जहां बुद्धि ठीक प्रकार से कहाँ काम करे वहां पर धन का आवागमन होता है, लक्ष्मी का वास होता है। अब यह मंगल जब आपके बुद्धि स्थान पे आएगा तो लक्ष्मी का आगमन भी होगा, बुद्धि ठीक प्रकार से काम करेगी। इसको एक बहुत बेहतर ग्रह सपोर्ट करता है, उस ग्रह का नाम है बृहस्पति। वो बृहस्पति आपकी राशि से एकादश में होकर मंगल को दृष्टि दे रहा है या मंगल बृहस्पति को दृष्टि दे रहे हैं, यानी लाभ भाव और पांचवा घर, बुद्धि और सोर्स ऑफ इनकम का आपस में समन्वय बन रहा है। बृहस्पति आपके लिए भाग्येश हैं, वो आपके लाभ भाव में बैठे हैं, भले ही वक्री हैं लेकिन प्लेसमेंट बहुत शानदार है। वो जब बृहस्पति बैठकर मंगल को एस्पेक्ट करेंगे तो आपके द्वारा बनाई गई योजना जिन पर आप लंबे समय से काम कर रहे हैं वो आपके लिए फलित होना शुरू हो जाएंगी, वो आपके लिए लाभ देना आपको शुरू कर देंगी, आपके जीवन में सोर्स ऑफ इनकम पैदा देने शुरू कर देंगे ये प्लेनेट। तो मंगल की ये स्थिति अपने आप में बेहतरीन है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है, क्योंकि मंगल का संबंध पंचम से है, मंगल का संबंध लाभ से है, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। और शुक्र भी लगातार इसको सपोर्ट कर रहे हैं। और आपकी राशि लगन के हिसाब से देखें कि मेष लगन हो या मेष राशि हो, उससे शुक्र धन भाव के मालिक भी हैं, सप्तम के मालिक भी हैं, यानी ये कॉम्बिनेशंस पंचम में चल रहा है। अगर जीवन में कोई लव रिलेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम चल रही हो, चाहे वो पति पत्नी के बीच में प्रॉब्लम हो, चाहे आपके प्रेम संबंधों को लेके प्रॉब्लम हो, वो प्रॉब्लम यहाँ सॉर्ट आउट होती दिखाई देगी। शिक्षा के हिसाब से, बुद्धि के हिसाब से स्थिति अच्छी है, सोर्स ऑफ इनकम के हिसाब से अच्छी है, व्यापार पदोन्नति के हिसाब से ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत सुखद रहने वाला है, क्योंकि आपके कर्म स्थान के मालिक भी शनि अपनी राशि में हैं, तो ग्रह आपके सहयोग के लिए तैयार हैं। ये आगामी 50 दिन आपके जीवन में बहुत अच्छा सुख सहयोग प्रदान करने के लिए आ रहे हैं। आप अपनी योजनाओं पर कार्य कीजिए, आपको निश्चित ये ग्रह लाभ देगा। चलिए बात करता हूं अब मैं वृषभ राशि के बारे में कि वृषभ राशि वालों के लिए कॉम्बिनेशन कैसा। आपकी राशि से अभी तक तीसरे घर में मंगल देव का गोचर चल रहा था। मंगल देव नीच के होके तीसरे घर में थे, साहस दे रहे थे, हिम्मत दे रहे थे, लेकिन कभी-कभी अति साहस और ओवर कॉन्फिडेंस के कारण आपका नुकसान भी कर सकते हैं। अभी 20 जुलाई से ये ग्रह राशि परिवर्तन करेंगे और आ जाएंगे आपके सुख स्थान में, यानी चौथे घर के अंदर मंगल का हो जाएगा प्रवेश। वह उनकी मित्र की राशि है, मित्र की राशि में गया हुआ मंगल सपोर्ट देता है। किसी प्रकार की भूमि जमीन जायदाद से संबंधित घटना आपके जीवन में घट सकती है। आप भूमि के लिए खर्च करना चाहें, भूमि के लिए इन्वेस्ट करना चाहें, कोई फ्लैट परचेज करना चाह रहे हैं, कोई वाहन लेना चाह रहे हैं, घर का रिनोवेशन शुरू कराना चाह रहे हैं, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा। सप्तमेश होके ये सप्तम भाव को देख रहा है और शुक्र उसका सहयोग देने के लिए तैयार हैं। इसका मतलब है जीवन साथी का जीवन में आना, शादी नहीं हो रही है, रिश्ता नहीं हो रहा है, उसके लिए ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन है। पद प्राप्ति के लिए अच्छा है, सोर्स ऑफ इनकम के लिए अच्छा हो जाएगा, क्योंकि मंगल यहाँ से संबंध बनाएंगे सप्तम से, दशम से और एकादश से। नौकरी नहीं लग रही है, नौकरी लग जाएगी। प्रमोशन नहीं हो रहा है, प्रमोशन हो जाएगा। जीवन में तरक्की के रास्ते खुलने शुरू हो जाएंगे। बृहस्पति यहाँ मंगल को दृष्टि भी दे रहे हैं, वो बृहस्पति एकादशेश हैं, यानी यहाँ मंगल एकादश भाव और एकादश भाव के मालिक बृहस्पति से संबंध बना रहा है और मंगल बृहस्पति आमने सामने यहाँ देख रहे हैं। शुक्र का सहयोग है, शुक्र आपके राशि लग्न के मालिक भी हैं, इसका मतलब आपके लिए ये स्थिति बेहतर हो गई। अब मंगल जिन जिन लोगों से संबंध बना रहा है उनसे फायदा दे रहा है। यहाँ बृहस्पति, शुक्र, मंगल, इन सब का जो सहयोग है वो आपको पूरी तरीके से मिलेगा। धन भाव के मालिक बुध बहुत मजबूत स्थिति में होंगे स्वराशि में। सूर्य देव भी इसी राशि के अंदर आएंगे, यानी प्रॉपर्टी से लाभ मिलने वाला है। कोई प्रॉपर्टी आपकी सेल नहीं हो रही है, बिक जाएगी, खरीदना चाहते हैं खरीद सकते हैं, रेंट पे देना चाह रहे हैं, प्रॉपर्टी से फ़ायदा लेना चाह रहे हैं, तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन आपके लिए अच्छा है। भाग्य स्थान के स्वामी शनिदेव देखिए अपनी ही राशि में है, भले ही वक्री हैं, लेकिन ग्रह अच्छी पोजीशन में है। इसका मतलब है ग्रहों की जो रूपरेखा है वो आपके लिए अच्छी बनी हुई है। थोड़ा सा प्रॉब्लम है कि क्योंकि मंगल यहाँ द्वादश के स्वामी भी हो जाते हैं, जब वो शुक्र से रिलेशन बनाएं, शुक्र सिक्स्थ लॉर्ड भी है, इसलिए चरित्र पे सावधानी रखनी पड़ेगी। किसी प्रकार का संबंध सामने आ सकता है, आपके चरित्र को डगमगा सकता है, उसके कारण आपको सामाजिक हनन का सामना करना पड़ सकता है। तो इस पर थोड़ा सा विचार करिए, अपने ऊपर संयम रखिए। कार्य क्षेत्र के लिए या अन्य पर किसी प्रकार के दृष्टिकोण से देखें तो ये कॉम्बिनेशन अच्छा दिखाई दे रहा है। बात करते हैं मिथुन राशि वालों के लिए ये कैसा रहने वाला। मिथुन राशि बुध देव की राशि, मिथुन राशि के मालिक राशि में ही चलते हुए अच्छी स्थिति को प्रदान कर रहे हैं, यानी कोई हेल्थ इश्यूज हुआ उसको सॉल्व करेंगे, परेशानी आई उसको सॉल्व करेंगे। अब आपकी राशि से दूसरे घर धन स्थान में नीच का मंगल चल रहा था। नीच का मंगल जब धन स्थान में चले तो वाणी को खराब कर सकता है, कुटुंब में कलह दे सकता है, घर परिवार के लोगों से विचार विमर्श में प्रॉब्लम दे सकता है, वैचारिक मतभेद करा सकता है। क्योंकि मंगल आपकी राशि से षष्ठेश हैं, इसलिए धन से संबंधित चिंता या नुकसान देने में सक्षम है। अब ये मंगल नीचता को छोड़कर मित्र की राशि में राशि से तीसरे घर में होंगे। कहते हैं मंगल अगर तीसरे घर में पहुंच जाए तो ये प्लेनेट अकेला काफी है आपके जीवन में आपको सफलता देने के लिए, क्योंकि तीसरा घर संघर्ष, साहस, मेहनत, धैर्य, सहजता, इनके लिए जाना जाता है। अब मंगल अगर वहां पहुंचे तो वो इन चीज़ों में बढ़ोतरी करेगा, क्योंकि मंगल को ये सारे क्रियाकलाप पसंद हैं।
मंगल चाहता है अपने जीवन में जोश से काम करना। वहीं से मंगल छठे घर को भी दृष्टि देता है। छठा घर शत्रुओं को परास्त करने में काम आता है, रोगों पर विजय प्राप्त करने के लिए काम आता है, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में सफलता हासिल करने के लिए आता है। मंगल वहां से बैठकर भाग्य स्थान और कर्म स्थान को भी दृष्टि देंगे। अचानक से आपके जीवन में भाग्य और कर्म को लेकर कुछ बेहतरियां शुरुआत होती दिखाई दे रही हैं। जिन योजनाओं पर आप कार्य कर रहे हैं वो योजना यहाँ पूर्ण रूप से फल देंगी, क्योंकि इसमें एक बहुत सुंदर योग है कि बृहस्पति आपको दृष्टि दे रहा है। कौन है बृहस्पति? सप्तम और दशम के मालिक, यानी भाग्य स्थान में बैठा हुआ बृहस्पति कर्म स्थान को संभाल रहा है। वो कर्म मंगल से प्रभावित हो रहा है, यानी आपके द्वारा दी गई एनर्जी, आपके द्वारा दी गई मेहनत सफलता की तरफ चलती चली जा रही है। वहीं शुक्र का भी उसका साथ है। इसका मतलब पंचम, आपकी राशि से पंचम के मालिक हैं शुक्र। शुक्र शिक्षा और बुद्धि के मालिक हैं। पंचम भाव और साथ ही साथ अगर हम देखें तो एकादश के मालिक भी मंगल हैं। इसका मतलब शिक्षा में सफलता, बुद्धि के द्वारा सफलता, योजनाओं के द्वारा सफलता मिलने के बहुत अच्छे योग आपको यहाँ बनते दिखाई दे रहे हैं। तीसरे घर में मंगल मिले तो शास्त्र कहता है ये वरदान है, क्योंकि ऐसा ग्रह चाहिए जो मेहनत कर सके। और तीसरा और छठा घर हमेशा संघर्ष और मेहनत के लिए जाना जाता है। उसमें वैसा ही प्लेनेट अगर बैठ जाए तो समझ लीजिए आपके लिए तो एक वरदान ही हो गया, क्योंकि व्यक्ति को सही ट्रैक मिल जाए काम करने के लिए इतना ही काफ़ी है। उस पर वो मेहनत कर लेगा, मेहनत करेगा तो उसको कर्मों का फल मिलेगा, धन मिलेगा, मान सम्मान मिलेगा, भाग्य में वृद्धि होगी। बात करते हैं कर्क राशि के लिए कि ये कैसा रहने वाला है। कर्क राशि में अभी तक मंगल आपकी राशि विशेष पे नीच के होकर चल रहे थे, जो कि 20 जुलाई को राशि परिवर्तन करेंगे। चंद्रमा की राशि में मंगल हो, एग्रेशन होता है, छटपटाहट होती है, चिड़चिड़ाहट होती है, क्रोध आता है, बहुत तेजी से क्रोध आना, भले ही वो एकदम शांत हो जाना, लेकिन उतने ही क्रोध में आप अपना काम गड़बड़ कर दें, ये एक खराब है। आपकी राशि से योग कारक मंगल अब धन भाव में पहुंचेंगे, यानी वाणी के द्वारा सोर्स ऑफ इनकम इकट्ठा होने वाला है। बोलचाल के द्वारा, बुद्धि के द्वारा, ज्ञान के द्वारा, एजुकेशन के द्वारा आपको सफलता मिलने वाली है। आप अच्छे खासे पढ़े लिखे हैं, आपने अपनी एजुकेशन कंप्लीट कर ली है और आप चाहते हैं कि मुझे कोई अच्छी डिग्री मिल जाए, नौकरी मिल जाए, सफलता मिल जाए, वो मिलने के एक संयोग बनते हैं। मंगल वहाँ से बैठकर बुद्धि स्थान अपनी ही राशि को देखते हैं, तो शिक्षा के लिए अच्छा, संतान प्राप्ति के लिए अच्छा, संतान से सुख सहयोग लेने के लिए अच्छा हो जाएगा। अष्टम स्थान से बैठकर बृहस्पति इसको कवर कर रहे हैं, जो कि पंचमे, जो कि कुंडली के अंदर छठे और लाभ के माल, भाग्य स्थान के मालिक हैं। भाग्येश का अष्टम में जाना भाग्य में प्रॉब्लम देता है, लेकिन जब योग कारक मंगल की दृष्टि उस पर पड़ जाए तो आप अपनी मेहनत से अपने भाग्य को चमका लेंगे।
मंगल यहाँ से भाग्य स्थान के मालिक बृहस्पति और भाग्य स्थान दोनों पर दृष्टि देते हैं, एक सप्तम दृष्टि और एक अष्टम दृष्टि। जब दोनों दृष्टि आपस में कवर हो तो समझ लीजिएगा आप अपनी बोलचाल से, वाणी से, बुद्धि से, ज्ञान से, साहस से, जोश से, इन सबको एक साथ एकत्रित करके लाभ मिलेगा। क्योंकि मंगल दशम के भी मालिक हैं। कर्म का मालिक अगर दूसरे घर में हो तो कहते हैं कर्म और वाणी का समन्वय। जब आपकी बोलचाल और आपका धन एक साथ हो जाएं तो समझ लीजिएगा जो आप बोल रहे हैं, जो आप सामने वाले को समझा रहे हैं, वो कार्यक्षेत्र आपके लिए प्रगति पथ की तरफ आपको ले जा रहा है। आपको सिर्फ अपनी सही राह पकड़नी है, सही दिशा पकड़नी है, जिसके साथ चल के आप अपने जीवन में सफलता हासिल करेंगे। तो मंगल आपके लिए यहाँ इस प्रकार से सहयोगी होने वाले हैं। शुक्र इसका भी साथ दे रहे हैं। शुक्र लाभ भाव के मालिक और चतुर्थेश भी हैं। इसका मतलब भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से फायदा मिल सकता है। प्रमोशन ड्यू है, प्रमोशन मिल जाएगा। नौकरी नहीं मिल रही है, नौकरी मिल जाएगी। एक्स्ट्रा सोर्स ऑफ इनकम का इकट्ठा होना, परिवार से सुख सहयोग या धन मिलने का भी ये योग आपकी इस कुंडली के अंदर साफ तौर पर दिखाई दे रहा है। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है कर्क राशि वालों के लिए। जो उत्तेजना, जो उमंग उनके मन में चल रही थी, जो छटपटाहट थी, वो कुछ शांत होगी और आप अपने कार्य क्षेत्र में कुछ अच्छी तरफ चलते दिखाई देंगे। चलिए अब बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए transit कैसा रहने वाला है। अभी तक सिंह राशि वालों के लिए देखें तो यह प्लेनेट योग कारक प्लेनेट है, लेकिन योग कारक ग्रह भी अगर अच्छी अवस्था में, अच्छे भावों में ना चल रहा हो तो वो आपको अपने पूर्ण फल नहीं देता। योग कारक होते हुए यह ग्रह आपकी राशि लगन से द्वादश भाव में गोचर कर रहा था और नीच का था, जहां ये कर्म स्थान, भाग्य स्थान, चौथा घर, इनसे सभी से संबंध बनाने के लिए तैयार था, वहीं ये ग्रह नीच का भी था, इसलिए आपको पूर्ण परिणाम नहीं दे रहा था। लेकिन अब ये ग्रह, क्योंकि शुक्र के साथ इसकी युति काफी समय से चल रही है, अब यह 20 जुलाई को कर्क से निकल के सिंह में आ जाएगा। यानी सबसे अच्छी बात तो यह है कि एक खराब भाव से निकलकर जब ग्रह एक अच्छे और पवित्र स्थान, लगन जैसे स्थान में transit कर जाता है, तो ग्रह के अंदर ग्रह की बल में बढ़ोतरी हो जाती है। वहां पे बैठकर उसको मान सम्मान मिलता है, कार्य क्षेत्र में सफलता मिलती है, अच्छे खासे लोगों के साथ मिलकर कार्य करके उसको लाभ मिलता है। अगर कोई टेंडर, कोई कार्य आपके हाथ से निकल चुका है, छूट चुका है, तो उसके फिर से मिलने की संभावनाएं बढ़ेंगी। भूमि, जमीन, जायदाद, वाहन से संबंधित सुख होना, उनमें फायदा मिलना, कार्य करते हुए जीवन में आगे बढ़ने की प्रेरणा देगा आपको ये मंगल, क्योंकि मंगल हमेशा से साहसिक ग्रह कहलाता है। साहस अगर व्यक्ति के पास हो, हिम्मत अगर उसके पास हो, तो वो बड़ी से बड़ी लड़ाई को जीत सकता है। तो मंगल जब यहाँ लगन में होंगे तो सबसे बड़ा सहयोग उनको मिलेगा बृहस्पति का, कि बृहस्पति वक्री होकर सप्तम भाव से इसको दृष्टि दे रहे होंगे, यानी पंचम भाव का मालिक, लक्ष्मी त्रिकोण का मालिक, धन त्रिकोण का मालिक, धन का कारक ग्रह बृहस्पति जब आपके मंगल को, जो कि योग कारक है, उसको दृष्टि देगा तो एक बहुत सुंदर राजयोग और धनयोग बनेगा। यानी ये 50 से 60 दिन आपके जीवन में ऐसे होंगे जिसमें आपको अचानक से लॉटरी लगने या कोई बड़े काम के मिलने की संभावनाएं बढ़ जाएंगी। भाग्य स्थान का मालिक होकर ये मंगल लगन में होगा, यानी भाग्य आपका साथ देगा, ईश्वर की कृपा आपको प्राप्त होगी। चतुर्थेश होकर चौथे घर को देखता है तो घर परिवार से भी सुख मिलेगा, प्रॉपर्टी का सुख मिलेगा। कोई प्रॉपर्टी खरीदना चाहते हैं, कोई मकान बनाना चाहते हैं, किसी चीज़ की शुरुआत करना चाहते हैं, तो उसके लिहाज से ये कॉम्बिनेशन अच्छा है। और इसको शुक्र भी सहयोग कर रहे हैं। कौन है शुक्र? आपकी राशि विशेष, लग्न विशेष से कर्म स्थान के मालिक हैं, यानी कर्म का भी लाभ, योग कारक मंगल का भी लाभ, धन का भी लाभ। इसलिए ये समय आप अपना व्यर्थ ना जाने दें। इसमें जिन योजनाओं पे आप कार्य कर रहे हैं उन पर लगातार कार्य कीजिए, आपके लिए एक बहुत बड़े लाभ, बहुत बड़ी अपॉर्चुनिटी सामने आती दिखाई दे रही है, जो आपको फायदा अवश्य दे के जाएगी। कन्या राशि वालों के लिए बात करते हैं कि यह गोचर कैसा रहने वाला है। कन्या राशि के लिए अभी तक मंगल एकादश में लाभ भाव में चल रहे थे। लाभ भाव में गया हुआ कोई भी ग्रह कैसा भी हो, नीच का हो तो उसको राजयोग कारक कहा गया है व्रत पराशर होरा शास्त्र में। वहीं ग्यारहवें घर में मंगल है तो इसलिए सोर्स ऑफ इनकम तो लगातार देगा। अब यही मंगल transit करते हुए द्वादश में पहुंचेगा। कन्या राशि लग्न वालों के लिए मंगल तीसरे और अष्टम का मालिक है। जब मंगल द्वादश में पहुंचे तो ये मैलेफिक प्लैनेट्स है। अशुभ ग्रह का राशि विशेष से द्वादश में होना थोड़ा सा आपकी मेंटल स्ट्रेंथ के लिए अच्छा नहीं माना जाता, वैवाहिक जीवन में प्रॉब्लम दे सकता है, मिसअंडरस्टैंडिंग करा सकता है हस्बैंड और वाइफ के बीच में। साथ ही साथ अगर हम इसे देखें तो मंगल की जो दृष्टि है वो तीसरे भाव पर आती है। कभी-कभी ऐसे लोग अपने शरीर के लिए बहुत ज़्यादा जागरूक हो जाते हैं। योगा क्लास ज्वाइन करना, प्राणायाम ज्वाइन करना, रनिंग, वॉकिंग, अपने आप को फिट रखना उन लोगों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो जाता है और उसके प्रति वो जागृत हो जाते हैं कि नहीं, मुझे जीवन में कुछ करना है, आगे बढ़ना है, उसके लिए मुझे अपने शरीर को फिट रखना पड़ेगा। तो उस लिहाज से ये अच्छा है। शुक्र उसका सहयोग दे रहे हैं और शुक्र भाग्य और धन स्थान के मालिक हैं। इसका मतलब शुक्र की यह स्थिति आपके लिए पावरफुल हो सकती है। भले ही मंगल की स्थिति इतनी अच्छी ना हो, लेकिन शुक्र उसका सहयोग देके आपका कार्य चलाते रहेंगे। मंगल की आठवीं दृष्टि जब आपके वैवाहिक जीवन पर पड़ती है तो इसको कह सकते हैं डिस्प्यूट्स या मतभेद या किसी तीसरे व्यक्ति विशेष के कारण आपके जीवन में कलह उत्पन्न हो रहा है। उस लिए ये उस लिहाज से कॉम्बिनेशन अच्छा नहीं है, नहीं तो हिम्मत बना के रखेगा, साहस बना के रखेगा, मेहनत कराएगा, दूर स्थानों से जुड़कर आपको धन लाभ दिलाने में यह कॉम्बिनेशन सक्षम है। क्योंकि कन्या लगन कन्या राशि वालों के लिए मंगल को शत्रु ग्रह कहा गया और शत्रु ग्रह का transit gochar अगर अच्छे भाव में ना हो तो वो आपको तंग कर सकता है, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। तो थोड़ा सा धैर्य आपको बरतना होगा, अपने ऊपर संयम रखना होगा, तभी आप इसमें आगे चल सकते हैं। बृहस्पति आपको यहाँ सहयोग दे रहे हैं, लेकिन बृहस्पति भी यहाँ छठे में है और उस पर मंगल की दृष्टि भी आ रही है, इसलिए अपने पारिवारिक जीवन को संभालने का बहुत ज़्यादा दायित्व आपको आने वाले समय में आपके ऊपर आने वाला है। प्रोफेशनल लाइफ को भी संभालना है, पब्लिक इमेज को भी संभालना है और वैवाहिक जीवन को भी संभालना है। यह आपके लिए एक कठिन तपस्या का समय या कठिन परीक्षा का समय है, जिसको आपको सही तरीके से ढालकर यहाँ चलना होगा, क्योंकि मंगल का यह गोचर आपके लिए कोई बहुत ज़्यादा अच्छी स्थिति नहीं लेकर आ रहा है। चलिए अब हम बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए मंगल का यह परिवर्तन किस प्रकार के रिजल्ट लेकर आ रहा है। मंगल देव अब तक आपकी राशि, आपकी लगन से कर्म स्थान में नीच के होकर चल रहे थे। अगर प्लेसमेंट की बात करें, ग्रह कहाँ का मालिक होकर कहाँ बैठा हुआ है, तो वह स्थिति अच्छी है, इसको मैं खराब नहीं कहता। मंगल आपको थोड़ा क्रोधित और जल्दबाज बना सकता है, लेकिन कार्य क्षेत्र के लिए मंगल की नीच की स्थिति भी आपके लिए ठीक प्रकार ही फल दे गई होगी। लेकिन अब उसके बाद ये मंगल आपकी राशि लगन से लाभ भाव में आ जाएगा। लाभ भाव में गया हुआ कोई भी ग्रह हो, वह अपनी दशा काल में, अपने गोचर में आपको अच्छे परिणाम अवश्य देता है, क्योंकि वह एक सोर्स ऑफ इनकम का हाउस है। वहां से हम लोग जीवन में धन कमाते हैं। आपकी राशि से दूसरे घर के मालिक मंगल एकादश भाव में स्थित होकर दूसरे घर को वापस दृष्टि देते हैं, यानी आपके आने वाले समय में आपके जीवन में धन कमाने का बहुत बड़ा साधन आपकी वाणी होने वाली है, आपकी बोलचाल होने वाली है कि आप अपनी भाषा शैली से लोगों को प्रभावित करेंगे। वह भाषा शैली आपके जीवन में आपका जीवन यापन का साधन बनेगी। धन के आयाम आने वाले समय में खुलते नजर आ रहे हैं, क्योंकि शुक्र भी इसका बहुत अच्छा सहयोग दे रहे हैं और शुक्र आपकी राशि लगन के स्वामी भी हैं। इसका मतलब है आपके लिए यह गोचर कुछ अच्छी खुशखबरी लेकर आने वाला है। पत्नी की तरफ से अगर किसी प्रकार का भी कोई मनभेद आपका चल रहा था तो वो खत्म हो जाएगा और पत्नी की तरफ से आपको अच्छे सोर्स ऑफ इनकम मिलने की भी स्थितियां आगामी समय में साफ तौर पर दर्शित हो रही हैं। साथ ही साथ मंगल शुक्र का यह योग भी आपको आपकी ऊर्जा बढ़ाने में सहायक है।
आपको सोर्स ऑफ इनकम देने में सहायक है, मान सम्मान भी दिलाएगा क्योंकि वो आपकी राशि का मालिक भी है। बृहस्पति को देखिएगा, बृहस्पति भी इसको दृष्टि दे रहे हैं। अगर धन के कारक के रूप में बृहस्पति को देखा जाए तो यह एक बहुत सुंदर युति आपके लिए है कि धन का कारक जब धन योग बनाने वाले दो ग्रह मंगल और शुक्र दोनों को दृष्टि दे रहा हो तो समझ लीजिए आपके लिए एक बहुत अच्छा संयोग है। भाग्य भवन के स्वामी बुध बहुत अच्छी स्थिति में हैं, शनि अपनी स्वराशि के अंदर चल रहे हैं, यानी बाकी ग्रहों का जो मूवमेंट है वो मंगल को सहयोग दे रहा है। अकेले मंगल से कुछ नहीं होगा, लेकिन बाकी ग्रहों का मूवमेंट अपने आप में बहुत बेहतर है, इसलिए रिजल्ट आपको मिलेंगे। कहते हैं गोचर में जब भी कोई ग्रह चल रहा और उसके सप्तम में कोई ग्रह आ जाता है तो उसको वेद बोला जाता है, लेकिन यहाँ बृहस्पति आपके लिए बेहतर ही हैं, खराब नहीं है। इसलिए तुला राशि वालों के लिए मंगल के ये 50-55 दिन आपके लिए बेहद सुखदायक होने वाले हैं। चलिए मैं बात करता हूं अब वृश्चिक राशि वालों के लिए गोचर कैसा रहेगा। वृश्चिक राशि आपके तो मालिक ही मंगल देव हैं। अब तक यह आपकी राशि लगन से नौवें घर में चल रहे थे नीच के होकर, यानी ग्रह के अंदर बल है, वो ग्रह आपको कार्य करा रहा है, मेहनत से करा रहा है, फायदा दे रहा है, लाभ दे रहा है। लेकिन कहते हैं जब राशि विशेष का मालिक नीच का हो जाता है तो वह जिस भाव में उस भाव से संबंधित प्रॉब्लम देता है, भाग्य बनाने में मेहनत करवाता है, कमर से दर्द से संबंधित प्रॉब्लम दे सकता है। लेकिन अब ये ग्रह वहां से मूवमेंट करके आगे निकलेगा। अब ये आएगा अपने मित्र की राशि में, सूर्य के रॉयल साइन के अंदर, और आपके राशि लगन से तो ये दशम में आ रहा है। कर्म भाव में ग्रह आ रहा है मंगल, और मंगल हो जाएंगे वहां दिग्बली, और वहां से बैठकर वापस दृष्टि देंगे आपके राशि लगन को। इसका मतलब है कि ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत सुखदायी होने वाला है। आने वाले समय में अच्छे सोर्स ऑफ इनकम आपके लिए मिलेंगे, मान सम्मान बढ़ेगा, कार्य क्षेत्र में वृद्धि होगी, किसी प्रकार का कोई नया काम भी आप आने वाले समय में जोड़ सकते हैं। नौकरी चाहिए नौकरी मिल जाएगी, प्रमोशन चाहिए प्रमोशन मिल जाएगा, कार्य क्षेत्र में सम्मान चाहिए वह मिल जाएगा। मेहनत के साथ आप जीवन में आगे बढ़ेंगे और आपके तरक्की के रास्ते खुल रहे हैं। शुक्र को देखिएगा, शुक्र आपके साथ यहाँ बैठा हुआ है जो कि द्वादश और सप्तम का मालिक है, यानी कार्य के लिए कोई बड़ी यात्रा या हवाई यात्रा भी संभव दिखाई देती है। उसके अलावा बृहस्पति का सहयोग देखिए आपके मंगल को है, क्योंकि ग्रह कभी अकेला परिणाम नहीं देता। अब मंगल को जब बृहस्पति की दृष्टि और बृहस्पति आपके लिए द्वितीयेश और पंचमेश होकर दृष्टि दें, यानी कार्य क्षेत्र में वृद्धि, कार्य क्षेत्र में मेहनत करेंगे तो उससे धन मिलेगा, क्योंकि बृहस्पति धन का कारक है। संतान से सहयोग मिलेगा, कुटुंब का सहयोग मिलेगा, परिवार के लोगों के द्वारा आपको मान सम्मान बढ़ेगा, आपके कार्य क्षेत्र में वृद्धि कराएगा ये कॉम्बिनेशन। तो कुल मिला के आपके राशि से दशम में आने वाला मंगल आपके लिए सुख संदेश लेकर आ रहा है कि कोई भी कार्य आपका अटका हुआ हो तो उसको ये झटके से निकाल कर और आपको लाभ पहुंचाने वाला है।
चलिए बात करते हैं धनु राशि वालों के बारे में। धनु राशि वालों, आपके लिए अब तक मंगलदेव अष्टम में चल रहे थे। नीच का ग्रह जब अष्टम में चले तो दुखदाई होता है, पीड़ा देता है, अचानक से लॉस करा सकता है, परेशानी दे सकता है। किसी न किसी प्रकार की बात को लेकर परिवार के अंदर, कुटुंब के अंदर, मैरिड लाइफ में कलह उत्पन्न हो सकता है। मंगल जब अष्टम में नीच के चल रहे हों तो वे ऑफ टॉकिंग भी खराब कर सकता है, लेकिन अब ये मंगल हो रहे हैं बहुत बेहतरीन, क्योंकि अगर आपने उस दौरान कोई शिक्षा की तो शिक्षा में अवश्य आपको अवरोध आया होगा, परेशानी आई होगी, लव लाइफ में प्रॉब्लम आई होगी, लेकिन अब आपकी लव लाइफ भी अच्छी होने वाली है, आपकी एजुकेशन भी अच्छी होने वाली है, एजुकेशन का फ़ायदा मिलने वाला है आपको। साथ ही साथ आपके लिए सोर्स ऑफ इनकम बनेंगे, क्योंकि मंगल आपकी राशि लगन से पंचम के मालिक हैं। पंचम भाव बुद्धि यानी योजनाओं से लाभ मिलेगा, शिक्षा का भाव शिक्षा में लाभ मिलेगा। पंचम का मालिक होकर नवम में हायर एजुकेशन करने से फ़ायदा मिलेगा, या आप हायर एजुकेशन के अंदर एंट्री कर जाएंगे। अगर आपको किसी प्रकार से नया एडमिशन लेना है तो उसके लिए ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा हो गया। मंगल द्वादश भाव को वापस अपने घर को दृष्टि दे रहा है, दूर स्थानों से संपर्क बनाकर लाभ मिलेगा। मल्टीनेशनल कंपनी के लिए काम करें, विदेश के लिए काम करें, विदेशी लोगों के साथ जुड़कर काम करें, या जहां पर आपका जन्म स्थल है उससे बहुत दूर स्थान के लोगों से संपर्क बनाकर भी आपको आने वाले समय में अच्छा खासा फायदा होने वाला है, क्योंकि मंगल जब पंचम से नवम में हो तो यह धन योग है। शुक्र इसके साथ हैं। कौन है शुक्र? लाभेश हैं शुक्र, इसलिए सोर्स ऑफ इनकम मिलेगी। भले ही वो षष्ठेश भी हैं तो थोड़ा बहुत संघर्ष होगा, लेकिन इसको मैं कोई खास खराबी नहीं मानता हूं। और सबसे अच्छी बात यह है कि आपकी राशि लगन के मालिक बृहस्पति वो वक्री होकर तीसरे घर में हैं, जो कि मंगल को दृष्टि दे रहे हैं। यानी आपका शरीर, आपका लगन, आपकी बॉडी इस चीज को प्राप्त करने के लिए तैयार बैठी है कि मेरा भाग्य को मैं अपने स्वयं के बल पर बनाऊंगा, अपनी मेहनत से अपने कार्य क्षेत्र में तरक्की हासिल करने का एक बहुत सुंदर कॉम्बिनेशन मंगल के द्वारा होगा। यानी मंगल आपके लिए धनदायक भी होंगे, भाग्य में वृद्धि करने वाले भी होंगे, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ाएंगे और आपको सभी प्रकार से लाभ प्राप्त होगा, इसमें कोई भी संदेह नहीं है। बात करते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि वालों, आपके सप्तम में नीच के मंगल चल रहे थे। बहुत से लोगों ने ये कहा कि हमारी मैरिड लाइफ में डिस्टर्बेंस चल रहा है। उसके पीछे रीज़न यही था कि जब आपकी राशि लगन से सप्तम में मंगल आ जाए, नीच का हो जाए तो प्रॉब्लम देता है। अब ये ग्रह नीचता से तो निकल गया, लेकिन ये अष्टम में पहुंच गया। कौन है मंगल? चतुर्थेश और एकादशेश हैं आपकी राशि से मंगल।
उसके साथ उसको सहयोग दे रहे हैं शुक्र, जो कि आपके लिए योग कारक हैं। इसका मतलब ये ग्रह सोर्स ऑफ इनकम देने वाला तो है, कार्य देने वाला तो है, फायदा देने वाला तो है। जब मंगल अष्टम में ट्रांजिट करे और एकादश का मालिक भी हो तो अचानक से किसी प्रकार का धन लाभ मिलने के संकेत बना देता है। आपका पैसा कहीं रुक गया है, फंस गया है, मिल नहीं रहा है, पेमेंट आपकी लेट हो गई है, कोई व्यक्ति आपका धन नहीं दे रहा है, तो यहाँ से ये समझ सकते हैं कि आपके लिए एक बहुत अच्छा संकेत दे रहा है ये ग्रह और आपको फायदा देगा, क्योंकि योग कारक शुक्र इसका साथ दे रहे हैं। नीच का मंगल आपके लिए ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक था, लेकिन ये मंगल आपके लिए ठीक है। कभी-कभी ऐसा होता है जो लोग जीवन में रेंट पे रहते हैं, किराए पे रहते हैं, इस दौरान उनको हो सकता है कोई मकान बदलना पड़ जाए, या ये भी कह सकते हैं कि मकान से चल रही कोई योजना चलते चलते कुछ समय के लिए रुक जाए, वैसा भी आपके चार्ट से दिखाई देता है। आप इस दौरान किसी प्रकार की भूमि, जमीन, जायदाद से संबंधित क्रय विक्रय ना करें, अपने धन को संजो के रखें। बृहस्पति की दृष्टि भी आपको मिल रही है और बृहस्पति द्वादश और तृतीय भाव के मालिक हैं। इसका मतलब व्यय स्थान, खर्च स्थान और हानि स्थान के मालिक बृहस्पति आपकी राशि से दूसरे घर में चल रहे हैं, जो कि मंगल को सपोर्ट तो देते हैं, लेकिन वह भी इसी तरफ इशारा करते हैं कोई नया इन्वेस्ट नहीं करना, कोई नया खर्चा नहीं करना है, अपने धन को संजो के रखना है, थोड़े समय का इंतजार करना है जब तक कि ये मंगल कम से कम तुला राशि के अंदर एंट्री ना कर जाए, तब तक आप किसी प्रकार की कोई नया पैसा कहीं नहीं लगाएंगे, नई प्रॉपर्टी में नहीं लगाएंगे। थोड़ा वेट करना होगा, नहीं तो आपको नुकसान हो सकता है। बाकी सोर्स ऑफ इनकम के हिसाब से स्थिति ठीक है, पैसा आपके लिए फ्लो बना रहेगा, क्योंकि यहाँ शुक्र मंगल को अच्छा खासा सहयोग कर रहे हैं। बात करते हैं कुंभ राशि वालों के लिए ये कॉम्बिनेशन कैसा है। कुंभ राशि शनि देव की अपनी राशि है और शनिदेव इस राशि में मूल त्रिकोण भी होते हैं। आपकी राशि से सप्तम में मंगल आएंगे। 20 जुलाई के बाद ये मंगल लगभग 50-52 दिनों के लिए इसी राशि में ट्रांजिट करेगा। अब तक ये मंगल नीच का होकर छठे उसमें था, आपको हिम्मत साहस प्रदान कर रहा था। अब ये मंगल सप्तम में आ जाएगा। सबसे अच्छी बात यह है कि सप्तम में आकर ये शुक्र के साथ सहयोग बनाकर एक राजयोग का निर्माण करेगा, क्योंकि मंगल दशमेश हैं, तृतीयेश हैं। तीसरा घर साहस सहजता के लिए जाना जाता है, दशम भाव कर्म के लिए जाना जाता है। अब मंगल और शुक्र की युति सप्तम में बन रही है, साझेदारी से फायदा मिल सकता है, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगा, मान सम्मान में वृद्धि होने के बहुत ज़्यादा चांस दिखाई देते हैं। किसी प्रकार की नई योजना पर कार्य करके आपको लाभ मिलेगा, क्योंकि शुक्र चतुर्थेश और नवमेश होके मंगल का सहयोग दे रहे हैं। इसका मतलब ये समय कार्य में वृद्धि भी देगा, भाग्य में भी वृद्धि देगा, क्योंकि शुक्र उसके साथ है तो किसी प्रकार की भूमि, जमीन, जायदाद, प्रॉपर्टी से संबंधित स्थितियां आपके लिए बन सकती हैं।
घर का सुख मिलना, वाहन का सुख मिलना, घर के अंदर कोई नई चीज़, लग्जरीज चीज़ आप लाना चाहते हैं, उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन बहुत अच्छा है। दशमेश जब दशम को देखे, कार्य में वृद्धि करता है, दिनचर्या को अच्छी करता है, लाइफ स्टाइल को अच्छा बनाता है। आप अपने जीवन में बहुत चीज़ों का सुधार करते हैं कि मुझे जीवन में कैसे जीना है, कैसे मुझे आगे बढ़ना है, किस प्रकार की योजना बनाऊं जिससे मेरा कर्म क्षेत्र फले फूले। तो उस लिहाज से ये कॉम्बिनेशन आपके लिए बहुत अच्छा है, क्योंकि जब ग्रह को गोचर करते हुए राजयोग कारक ग्रह साथ में मिल जाते हैं तो वह ग्रह अच्छा खासा धनदायक सिद्ध हो जाता है। तो आपके लिए स्थिति अच्छी है। और बृहस्पति तो आपके राशि लगन में ही चल रहे हैं, वो मंगल शुक्र को पूरा सहयोग दे रहे हैं। इसका मतलब मंगल के अंदर और बल बढ़ेगा, सोर्स ऑफ इनकम बढ़ेगी। अब बात करते हैं हम मीन राशि वालों के लिए गोचर कैसा रहने वाला है। मीन राशि बृहस्पति देव की दूसरी राशि है और अंतिम राशि के से हम इसको जानते हैं। इसके स्वामी बृहस्पति हैं। ऐसे लोगों के स्वभाव में कुछ थोड़ी चंचलता देखी जाती है, लेकिन दानी धार्मिक किस्म के ऐसे लोग होते हैं, ईश्वर के प्रति आस्था रखते हैं। आपके राशि के मालिक द्वादश में चल रहे हैं बृहस्पति देव, तो थोड़ा सा आपको भ्रमित कर सकते हैं, कार्य क्षेत्र में थोड़ा ज़्यादा मेहनत करा रहे होंगे। अब मंगल जो कि अब तक आपकी बुद्धि स्थान पे नीच का था, मैंने पिछले समय में बताया था कि ऐसे समय में व्यक्ति को जल्दबाजी से बचना चाहिए, क्योंकि नीच का प्लेनेट पंचम भाव में बुद्धि स्थान में जब गोचर करे तो व्यक्ति अपनी बुद्धि के द्वारा गलत निर्णय लेके नुकसान कर लेता है। लेकिन अब ये मंगल छठे घर में गोचर करेंगे। आपकी राशि लगन से छठे में आया हुआ मंगल आपको साहस और हिम्मत प्रदान करता है, परिस्थिति से लड़ने की क्षमता प्रदान करता है। छठे घर का मंगल शत्रुओं को हराने वाला, रोगों को हरने वाला और समस्याओं पर विजय प्राप्त करने वाला होता है। अच्छी बात यह है कि आपके भाग्य भवन के मालिक मंगल हैं। यहाँ से मंगल अप, अपने भाग्य स्थान को दृष्टि दे रहा है। इसका मतलब है आप आने वाले समय में अपनी योजनाओं को द्वारा लाभ प्राप्त करेंगे, अपनी मेहनत से भाग्य को बदलेंगे, क्योंकि भाग्य स्थान का मालिक अपने से दशम में बैठ के अपने ही स्थान को दृष्टि दे रहा है, यानी संघर्ष होगा, संघर्ष से भाग्य चमकेगा। शुक्र उसके साथ हैं जो कि तृतीयेश हैं, फिर से एक संघर्ष करके सफलता का योग, लेकिन अष्टमेश भी हैं, कार्य बिना अड़चनों के सिद्ध नहीं होंगे। इसमें एक पॉजिटिव एस्पेक्ट ये है कि बृहस्पति आपकी राशि लग्न और दशम के मालिक होकर द्वादश में वक्री हैं, वो मंगल को सपोर्ट दे रहे हैं कि आप मेहनत करिए, आपको फायदा मिलेगा, आप दूर स्थान से जुड़िए, आपको लाभ मिलेगा, अपने क्लाइंट्स बनाइए बाहर से, ट्रैवलिंग्स कीजिए, टूर कीजिए, उससे आपको फायदा मिल जाएगा। आप किसी प्रकार की धार्मिक यात्रा या धार्मिक कार्य भी इस दौरान कर सकते हैं, क्योंकि मंगल छह दूसरे घर का मालिक होकर छठे घर में है, यानी किसी कार्य को संपन्न करने के लिए आपको कोई कर्ज या लोन भी लेना पड़ सकता है, लेकिन वह कर्ज लोन आप बहुत आसानी से आने वाले समय में चुका ही देंगे। विदेश में नौकरी चाहिए, विदेशी लोगों से साथ जुड़ के काम करना चाहते हैं, विदेशी यात्रा करना चाहते हैं, यानी कुछ भी इस तरीके का आप अपने जीवन में अगर चाह रहे हैं तो ये कॉम्बिनेशन आपके लिए फलित है, ये कॉम्बिनेशन आपको फ़ायदा देगा। भले ही ग्रह छठे में है, लेकिन मैं इसको खराब नहीं मानता हूँ। ये आपकी योजनाओं पर खरा उतरेगा। आप जिस तरीके से काम करते जा रहे हैं उसी तरीके से काम करिएगा, आपके लिए ये मंगल योजनाबद्ध तरीके से कार्य करके लाभ देने वाला ग्रह होगा। तो ये था मंगल देव का राशि परिवर्तन जो कि 20 जुलाई को होने वाला है। 12 भावों 12 राशियों पर इसका कैसा प्रभाव रहने वाला है उसके बारे में हमने अब विस्तृत रूप से चर्चा की है। फिर से इसी प्रकार की जानकारी लेकर आपके सामने मैं आऊँगा। तब तक के लिए आप सभी मेरे साथ बने रहिएगा। जय श्री राम।